नमस्कार दोस्तों, आज हम हनुमान आसन के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो उसके लिए सबसे पहले एक पैर को पीछे टो पे रखेंगे और दूसरे पैर को इस तरह से रखने से हमारे पैरों की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है। अब दूसरा ये हम करेंगे, एक पैर टो पर है, दूसरा पैर बिल्कुल अपने हाथ, दूसरा जो लेफ़्ट हैंड है उसके पास में आएगा इस तरह से। लिजार्ड पोज भी कहते हैं इसको।
चुप हो जा। गेट मत लगा।
तो ये लिजार्ड पोज है और दोनों दोनों जो हाथ हैं उनको इस तरह से लॉक करके सामने की तरफ़ देखेंगे हम। उसके बाद पीछे वाले पैर को पूरा लिटा देंगे और अपोजिट हैंड से अपोजिट लेग को इस तरह से हम कंप्रेस करेंगे। और आगे हम भुजंग आसन की पोज में ऊपर की तरफ़ देखेंगे। उसके बाद पूरे लेग, लेफ़्ट लेग को सेंट्रलाइज करेंगे और पुशअप करेंगे हम। टेन या फिफ्टीन टाइम पुशअप करेंगे। तो इससे हमारी जो लेग्स की और जो थाइस की फ्लेक्सिबिलिटी है वो बढ़ती है, वो खुलते हैं, जिससे कि हमको हनुमान आसन करने में आसानी हो जाती है। उसके बाद ये अधोमुख श्वान आसन करेंगे। जो पैर हमने पहले ऊपर आगे लाए थे उसको अब ऊपर ले जाएँगे और सिर को बिल्कुल नीचे लगा देंगे। ये है डाउनवर्ड डॉग पोज। अगेन हम दूसरे पैर से यही सेम लिजार्ड पोज करेंगे। दूसरे पैर को जो आगे रखेंगे उसको जितना हो सके अपने बिल्कुल अपने शोल्डर के पास ले आए तो और भी ज़्यादा हमारी फ्लेक्सिबिलिटी जो है थाइस की, लेग्स की, हिप ओपनिंग होती है, तो उससे ये हनुमान आसन को करने में बहुत आसानी मिलती है। और जो दूसरा वाला पैर है उसको हम इस तरह से पीछे से लेके जाएंगे और कंप्रेस करेंगे और इस तरह से भुजंगासन की स्थिति में ऊपर देखने की ट्राई करेंगे। और इस पोज से भी फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ती है और पैरों में, घुटनों में भी प्रॉब्लम सही होती है। इसके बाद वापस इस पैर को चेस्ट के सेंट्रलाइज करेंगे इस तरह से और वापस हम 10 से 15 पुशअप करेंगे, जिससे कि पैरों को और भी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, जिससे हमको हनुमान आसन और भी दूसरे आसन करने में आसानी होती है। धीरे धीरे हमारी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती जाएगी और हम हनुमान आसन करने में बहुत आसानी हो जाएगी। उसके बाद वापस इसको पीछे पैरों को, दोनों पैरों को पीछे ले जाएंगे और अधोमुख श्वान आसन करेंगे।
जो पैर हम आगे ले गए थे उसको हम बिल्कुल पीछे लेके जाएंगे, ऊपर ले जाएंगे बिल्कुल 90 डिग्री अगर आपसे हो सके तो 90 डिग्री करेंगे। अब हम Hanumanasana के लिए ट्राई कर रहे हैं, तो पैरों को इस तरह से हम देखिए इस पोज में थोड़ा और खोलते हैं पैरों को। इसके खुलने के बाद दूसरा पैर भी हम इसी तरह से ट्राई करेंगे कि फ्लेक्सिबिलिटी धीरे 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 बढ़ाएंगे। अब हम पैरों को इस तरह से थोड़ा जीरो बनाते रहेंगे, जीरो बना बना के इस तरह से एंटी क्लॉक क्लॉकवाइज जितना कर सकें उससे ये पैर थोड़ा, अब हम Hanumanasana की स्थिति में आ रहे हैं। धीरे धीरे अपने पैर को जिस तरह से हमने लिजार्ड पोज में आगे रखा था उसको थोड़ा और आगे करते हुए और ये आप सीधे इस पोज में आ सकते हो धीरे धीरे करके। ये आपसे अगर एक दिन में नहीं हो पाता है तो थोड़ा सा आगे करेंगे, थोड़ा पूरा नहीं ज़मीन पे आप बैठ पाते तो थोड़ा खड़े रहेंगे, अगले दिन वापस करेंगे, धीरे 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 आप बिल्कुल Hanumanasana के पोज में आ जाएंगे। एक पैर से ये तो इस तरफ से किया है, उसके बाद दूसरे पैर से भी हम सेम ट्राई करेंगे कि होता है या नहीं। एक पैर से बहुत आसानी से होता है, दूसरे पैर से थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इससे ये ना सोचे कि क्यों नहीं हो रहा है इस वाले से। तो वापस इसको भी इस स्थिति में रखा और उसके बाद धीरे धीरे हम उनको स्ट्रेच करेंगे, स्ट्रेच करेंगे। ब्रीद इन ब्रीद आउट करते हुए करें तो और जल्दी होता है। कोई भी पोज में आपको जाने के लिए पहले ब्रीद इन करें, ब्रीद आउट करते हुए उसकी फाइनल पोज में जा सकते हैं हम। और ये आपका Hanumanasana हो चुका है। देखिए सांस लेते हुए ऊपर की तरफ हाथ करेंगे और छोड़ते हुए और बैक जाने की ट्राई करेंगे। ये ही Hanumanasana है। इसके बाद आप आगे के पैर पे और दोनों हाथों को रिलैक्स करेंगे, उससे और स्ट्रेचिंग होती है, जिससे आपको इस पोज में ज़्यादा देर तक रहने में आसानी होती है। इसके बाद और भी इसके वेरिएशंस हैं। पीछे वाले पैर को हम अपने दूसरे हाथ से टच कर सकते हैं, बट अभी हम इतना ही करेंगे। ओके बाय दोस्तों।